केंद्र मंत्री ने बताया कि कोरुणा की तीसरी लहर को लेकर अनुमान लगाया जा रहा था कि इसमें बच्चे भी प्रभावित होंगे इसके लिए पहले से ही वाट के निर्मान का संकल्प लिया गया था वाट का निर्मान पूरा होते ही बेगुस राय और अने जगहों के मरीज़ों को भी इसके सुविध हमिलेगी केंद्रे मंत्री ने कहा कि मोधी सरकार में स्वास्त व्यवस्ता को सुद्रिण करने के लिए कई उपाय किये गए हैं यह मेल का पत्थर वेगुस राय के स्वास्त सेवा में आज का पेक्ट्रोलियम डिपार्ट्मेंट परोणी रिफांडी के दौरा बच्चों के लिए अगर बच्चों पर परभाव पड़ेगा तो उसके लिए हमारे लिए हमारे पास नहीं था यह में में बनके तैयार हो जाए